आज जिला जार्खण मुक्ती मोर्चा समीती गोड़ा के द्वारा केंद्री ये समीती की निर्देश पर दिसौम गुरू बाबा माननीय सीबू सौरेन जी का सततरवा जनन दिन गोड़ा जिला मुख्याले के सदर स्पताल में धुमदाम से मनाया गया देवगर पुलिस अदिक्चे गस्वनी कुमार सिन्हा को मिली गुप सूचना के आधार पर परिसिक्चु आई पीएस कपिल चौधरी साइबर डियसपी नेहा बालाव मुख्याले डियसपी मंगल सी जमुदाव सार्वा थाना प्रवारी की अगवाई में साइबर थाना की प पुलिस ने बड़ी ही बहादूरी के साथ 24 घंटे के अंदर गिरपतार कल जीर भेज दिया है आपको बताते चले की यह मामला बिस्नुपुरा प्रखंड के पतिहारी गाउनिवासी नसरू मिया का पुत्र सरफराज अंसारी अपने ही गाउं से नावालिक लड़की को साधी का जहांसा देकर बहला फुसला कर भाग रहे थे जिसमें बिस्नुपुरा पुलिस ने सौव को उन्हें की रपतार कर जेल भेज दिया है जीला परसासंग के तताओधान में नगर परिशत के सायोग से आज वार्ड नंबर एक और तीन में वस्तदान महादान अभियान चलाया गया अभियान में अस्थानी निवासियों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लेते वे बड़ी संख्या में पुराने मगर उपयोगी वस्त्रों के अलावा जूते चपल का दान भी किया कई लोगों ने इस अभियान की प्रसंसा करते वे नए वस्त्र भी दान किये आज समानले इस तित सभागार में उपागत महदे गोड़ा भोरसी यादों की अधिक्स्ता में सिक्छा विभाक से सम्मंदीत बैठक जिसमें सर्च सिक्छा विहान की कारिकारी समीती मध्यान भोजन योजना मॉनिटरिंग कमीटी एवं ग्यानोदे आहूत की गई बैठक में उपागत महदे द्वारा विगत बैठक की कारवाई के अनुपालन के बिंदुवार समीच्छा भी की गई देवघर में जारकर्ण मुक्ती मोर्चा सुप्रीमो दिसोम गुरू सीबु सोरेन का सथ दर्मा जनमतीन रईवार को बड़े हरसुलास के साथ मनाया गया जिसको लेकर क्रिसी मंत्री बादल पत्र लेख रईवार को बाबा बैठना धाम देवघर पहुचे और बाबा बैठना धाम दुआ दस ज्योतिर लिंग मनुकामना लिंग का दर्सन किया